नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी, आप देख रहे हैं GLOBAL BHARAT। Sports का आज के समय में खूब खेल खेल चल रहा है। भारत और इंग्लैंड का दूसरा टेस्ट मैच चेन्नई में चल रहा है, लेकिन पहला टेस्ट मैच भी चेन्नई में ही खेला गया था और पहले और दूसरे टेस्ट मैच में क्या बदलाव हुए हैं ये एक बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि पहला टेस्ट मैच आप सबको पता है कि भारत हार गया था, लेकिन दूसरे टेस्ट मैच में भारत अब जीत की दहलीज पर पहुंच गया है। पूरी खबर क्या है, मेरे साथ दो आ, मेरे साथी मौजूद हैं, हम पूरी आ, खबर पर चर्चा करेंगे। लेकिन अगर दूसरे टेस्ट मैच की बात करें तो हीरो रहे हैं Ravichandran Ashwin, उन पर हम खास चर्चा करेंगे। दरअसल पहले अगर मैं आपको इनिंग की बात बता दूं तो इंडिया की फर्स्ट इनिंग में तीन सौ उनतीस रन बनाए थे और इंडिया ने सेटिंग सेकंड इनिंग में दो सौ छियासी रन बनाए हैं। तो वहीं इंग्लैंड की अगर बात करें तो एक सौ चौंतीस रन पर इंग्लैंड पहली इनिंग में ऑल टीम आउट हो गई थी और दूसरी इनिंग में इंग्लैंड के अभी तक एक विकेट गिर चुका है तैंतीस रन के स्कोर पर। लेकिन अगर पहली इनिंग की इंग्लैंड की बात करें तो इंग्लैंड ने पहली इनिंग एक सौ चौंतीस, लेकिन उसमें पांच विकेट Ravichandran Ashwin ने लिए थे और ये Ravichandran Ashwin की एक बहुत बड़ी सफलता थी, क्योंकि पांच विकेट एक इनिंग में लेना किसी भी गेंदबाज के तौर पर जाहिर तौर पर बड़ा मुश्किल होता है, खास तौर पर स्पिन के खिलाफ, और वो भी तब जब इंग्लैंड के खिलाड़ी जो रूट जैसे खिलाड़ी जो श्रीलंका में खेल कर आए हैं स्पिन स्पिन के खिलाफ दोहरा शतक लगा कर आए हैं। पहले टेस्ट मैच में भी जो रूट ने दोहरा शतक लगाया था। ऐसे खिलाड़ियों के खिलाफ अगर आप पाँच विकेट लेते हैं तो जाहिर तौर पर आपकी कामयाबी बड़ी है। लेकिन अगर Ashwin की बात करें, दूसरी इनिंग में Ashwin ने कमाल किया है और सैकड़ा जड़ा है। ये Ashwin की सबसे बड़ी बात है। मेरे साथ मौजूद हैं। आ, मैं आपसे पहले आपका नाम? आ, जी जी आयुष जी, सबसे बड़ा पहला सवाल मैं आपसे यही करूंगा कि Ashwin की जो एक कामयाबी है इसको आप किस तरह से देखते हैं, क्योंकि पहली आ, पहले गेंदबाजी करते हुए अपने हाथ दिखाए, पांच विकेट लिए, बाद में जब बल्लेबाजी का नंबर आया तो बल्ले में अपने दम दिखाया, सैकड़ा जड़ दिया, तो इसको आप किस तरह से देख रहे हैं?
आयुष मैं हूँ और आप सभी देख रहे हैं GLOBAL BHARAT। R Ashwin भारत के हरफन मौला खिलाड़ी हैं और वो बहुत बार भारत को जीत के दहलीज पर पहुंचाए, जीत दिलवाई उन्होंने टीम को।
हम्म हम्म हम्म
कई बार वो गेंद से कारनामा करते हैं, कई बार वो बल्ले से कारनामा करते हैं।
हम्म
इस बार उन्होंने कॉम्बो के साथ गेंद और बल्ले दोनों से कारनामा किया है, पाँच विकेट लेकर और सैकड़ा मारने वाले, ऐसा करने वाले वो विश्व के चौथे बल्लेबाज हो गए हैं और हम ये कहें कि ऑलराउंडर हो गए हैं चौथे।
हम्म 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 हम्म
Ashwin ने ऐसा तीसरी बार किया है, इसके पहले भी वो दो बार ऐसे करते आए हैं।
हम्म
पाँच विकेट के साथ शतक मारने का जो कारनामा है वो Ashwin ने इसको तीस, तीसरी बार किया है।
हम्म हम्म तीन तीसरी बार किया है। हम्म
Herschelle Gibbs sorry Jacques Kallis South Africa,
Ian Botham सबसे बार पहली बार हैं, मैं बता दूं ये आंकड़ा, पांच बार इयान बोथम पारी में पांच विकेट और सैकड़ा जड़ चुके हैं। इंग्लैंड के पूर्व खिलाड़ी थे इयान बोथम। आ, तीन बार Ashwin, तो कह सकते हैं कि इस मामले में दूसरे नंबर पर Ashwin आ गए हैं। शाकिब अल हसन भी उस लिस्ट में शामिल हैं।
उसमें साकिब भी, उसमें बांग्लादेश के मुस्तफ़ा अहमद शामिल हैं, ये खिलाड़ी शामिल हैं।
हाँ हाँ
उसमें अब R Ashwin भी जो है तीसरी बार ऐसा कारनामा करके वो सुर्खियों में हैं इस समय और ट्रेंडिंग कर रहे हैं cricket प्रेमियों के लिए।
कर चुके हैं। हम्म।
और हम आपको एक और बात बता दें कि एम ए चिदम्बरम स्टेडियम की जो फ़ोटो नरेंद्र मोदी ने अपने कैमरे और ट्विटर के माध्यम से लोगों के बीच शेयर की, वो काफ़ी चर्चा में रही।
हम्म। हम्म।
टेस्ट से ज़्यादा उसके भी चर्चे हुए कि नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री भी इस cricket प्रेमी हैं और ऐसी चीज़ें जो है उनके माध्यम से cricket प्रेमियों के जहन तक और उनके मोबाइल तक पहुंच रही है।
हम्म।
तो ये भी एक अच्छी वाक़या है। पहला।
देखिए बिल्कुल बिल्कुल आ, खेल के बीच में राजनीति का तड़का नरेंद्र मोदी ने यहाँ पर लगाया क्योंकि वो गए थे चेन्नई घूमने और जब चेन्नई वो गए थे तो वहाँ पर उन्होंने अपने हेलीकॉप्टर से चेन्नई के जो ग्राउंड था उसकी तस्वीरें शेयर की थी और तब काफ़ी सुर्खियों में रहा। आ, मेरे साथ मौजूद हैं खेल के काफ़ी जानकारी रखते हैं ये भी आपका नाम?
आदित्य।
आ, आदित्य जी मैं आपसे इसी मैच के दौरान आ, Ashwin की अगर बात करें एक और कामयाबी थी उन्होंने हरभजन सिंह का रिकॉर्ड तोड़ा था तो उस पर आपको क्या कहना है?
जी। जी। सबसे पहले तो ये बहुत बड़ी बात है हरभजन सिंह का रिकॉर्ड तोड़ना, क्योंकि प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब हम Ashwin को सुने तो उन्होंने ये बोला कि जब मैं बज्जू पा को मैं 2001 में जब बॉलिंग करते हुए देखता था तो मेरा भी एक सपना था कि मैं भी इंडिया के लिए कभी बॉलिंग करूंगा और आज मेरा ये सपना पूरा हुआ है, तो ये उनके लिए बहुत बड़ी बात थी और वो इमोशनल भी हो गए।
हम्म। हाँ। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
और मेन बात ये थी कि उनको ये बात पता नहीं थी, ये बात उनको मीडिया के थ्रू पता चली कि उन्होंने हरभजन सिंह का जी बिल्कुल, उन्होंने उनको जब जब उनको ये पता चला कि उन्होंने अरे हरभजन सिंह का रिकॉर्ड तोड़ दिया तो इसके लिए उन्होंने हरभजन सिंह से माफ़ी भी मांगी एक तरीके से।
हम्म। हम्म। जब पत्रकारों ने सवाल उनसे पूछे। हाँ। हाँ। हम्म हम्म।
तो आज का ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस था ये और मज़ेदार था।
हम्म।
और मेन बात यह है कि इंडिया टेस्ट टीम एक ऐसी टीम है जो ऑस्ट्रेलिया में जाके ऑस्ट्रेलिया को हराती है, ठीक है।
हम्म। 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 हम्म।
ये एक माइंडसेट है, जैसे अजिंक्य Rahane ने पहले ही जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि ये टीम एक माइंडसेट के साथ खेलती है, ये अपने हौसले दिखाती है, चोट खाएगी, खून गिराएगी, लेकिन विकेट नहीं गिरने देगी, विकेट नहीं गिरने देगी, अपने विकेट के लिए जी जान लड़ा देगी।
हम्म। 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 वाह बड़ी बात कही है। हम्म।
ये वो इंडिया टीम है।
हम्म।
हम पहले मैच में हारे, हमारे ऊपर बहुत, टीम के ऊपर बहुत सवाल उठे, कप्तानी के ऊपर भी बहुत सवाल उठे। KingKohli ने ये भी कहा कि
ये मैं यहाँ पर एक बात जोड़ना चाहूँगा, ये बात पोंटिंग ने भी कहा था जब भारत की टीम ऑस्ट्रेलिया से जीत के आई उसी के घर में कि ऑस्ट्रेलिया की बड़ी टीम भारत की बी टीम से हार गई, क्योंकि आप देखिए कि उस टीम में कोई बड़ा नाम नहीं था।
जी।
आ, सुंदर पहली सीरीज खेल रहे थे, टी नटराजन पहली सीरीज खेल रहे थे, काफ़ी खिलाड़ी ऐसे थे जो पहली सीरीज खेल रहे थे और उस टीम ने स्मिथ, वार्नर जैसे खिलाड़ी धुआंधार दिग्गजों को धूल चटाई है, तो बड़ी बात थी।
हम्म। जी। दिग्गजों को धूल चटाई। जी बिल्कुल बड़ी बात थी। और ठीक वही माइंडसेट के साथ TeamIndia अपनी सेकंड टेस्ट में उतरी है और इंग्लैंड को बता दिया, जैसे केविन पीटरसन ने मजे लेते हुए एक ट्वीट मारा था बीच में कि आप सावधान रहें, इंडिया ये ऑस्ट्रेलिया नहीं ये इंग्लैंड टीम है, ठीक है।
हम्म। हाँ बिल्कुल बिल्कुल हाँ। हाँ। इंग्लैंड हाँ।
तो उसका जवाब जो है आज इंडिया ने बखूबी दिया है, उनको बताया कि हम कौन हैं, हम भी इंडियन टीम हैं और हमारे धरती धरती पे आके हमें हराना ये कोई आसान बात नहीं है।
हम्म। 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 हाँ, बिल्कुल देखिए अगर मैं Ashwin की आपको बात करूं तो Ashwin ने एज ए बल्लेबाज अपने करियर की शुरुआत की थी, वो ओपन करते थे अपनी टीम के लिए, लेकिन आज वो एज ए बॉलर गेंदबाज के तौर पर Ashwin ने अपना नाम कमाया है, हरभजन सिंह का रिकॉर्ड तोड़ा है और उम्मीद करेंगे जल्द ही वो अनिल कुंबले का भी रिकॉर्ड तोड़ देंगे।
जी।
ऐसा Ashwin के साथ ही नहीं हुआ है, सचिन तेंदुलकर के साथ भी हुआ था।
जी।
वो एज ए स्पिनर अपने कैरियर को बनाना चाहते थे, लेकिन बन गए बल्लेबाज।
करियर बना, लेकिन बन गए बल्लेबाज।
डेनिस लिली ने उनको बोला कि आप गेंदबाजी नहीं कर सकते, आप बल्लेबाजी कर सकते हैं, तो डेनिस लिली की वो सलाह काम कर गई और आज सचिन दुनिया के बड़े बल्लेबाजों में महानतम बल्लेबाज भगवान कहा जाता है।
जी बिल्कुल। महानतम बल्लेबाज, cricket का भगवान कहा जाता
उसी तरह से R Ashwin का करियर भी है।
है। जी।
बल्लेबाज के तौर पर वो अपना करियर बनाना चाहते थे, लेकिन गेंदबाज के तौर पर आज Ashwin क्या कमाल कर रहे हैं, पूरी दुनिया देख रही है उस बात को।
बिल्कुल।
और एक पारी में उनतीस बार पाँच विकेट लेना किसी भी गेंदबाज के लिए जाहिर तौर पर बड़ी बात है। दस बार दस विकेट भी ले चुके हैं Ashwin एक मैच में, तो जाहिर तौर पर बड़ी बात है।
जी बिल्कुल।
आ, मेरे साथ मैं दोबारा पूछना चाहूँगा आपसे एक सवाल कि जिस तरह से Ashwin आगे बढ़ रहे हैं, क्या उम्मीद करते हैं कि कुंबले का जो रिकॉर्ड है वो कितने दिनों में आपको लगता है कि तोड़ देंगे Ashwin?
टेस्ट में हाईएस्ट विकेट टेकर अभी अनिल कुंबले हैं भारत के लिए और उनका रिकॉर्ड अगर कोई तोड़ सकता है क्योंकि उसके नज़दीक हैं R Ashwin और जिस तरह से उनका खेल का प्रदर्शन है उससे वो ज़रूर रिकॉर्ड तोड़ सकते हैं, इसकी हम संभावना उम्मीद कर सकते हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
और शतक की अगर हम बात करें तो Ashwin के नाम पाँच शतक भी है टेस्ट में, ग्यारह अर्धशतक है।
हम्म। हाँ।
तो रिकॉर्ड के मामले में बल्लेबाजी और गेंदबाजी उनकी बहुत दुरुस्त है, उनको मौका मिलने की ज़रूरत है।
हम्म।
अगर लगातार मौका मिलता रहा तो वो ज़रूर अनिल कुंबले का रिकॉर्ड तोड़ेंगे और एक ऑलराउंडर के तौर पर अपनी जो प्रतिभा है उसको दिखाने का उनको अवसर मिलेगा।
मैं आप दोनों से ही एक प्रेडिक्शन लेना चाहूँगा कि आज तीसरा दिन है, कल चौथा दिन होगा।
जी।
चार सौ बयासी रन भारत ने चेज करने के लिए दिए हैं इंग्लैंड को। क्या कल भारत जीत जाएगी या फिर पांचवें दिन भी जाएगी?
नहीं, भारत जैसे कि स्पिन पिच है, चेन्नई अगर एम ए चिदम्बरम स्टेडियम की बात करें तो स्पिनरों के लिए बहुत मदद मददगार है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी शतक मार के गए हैं R Ashwin और बॉलिंग में फिर वो फिरकी में अपने फंसाएंगे इंग्लैंड के बल्लेबाजों को।
हम्म। बिल्कुल।
तो चौथा दिन खेल का अंतिम दिन होगा, भारत ये सीरीज़ एक एक से बराबरी करेगी और यही अनुमान है कि कल जो है भारत मैच जीत जाएगी।
हम्म। हम्म। आपका?
cricket अनिश्चितताओं का खेल है।
बिल्कुल।
पहला टेस्ट यहीं पे हुआ और टीम हारी, ठीक है, लेकिन अभी जिस प्रकार से TeamIndia खेल रही है वो माइंडसेट दिख रहा है हमें कि वो जीतने के लिए खेल रही है anyhow, by hook by crook, ठीक है।
हम्म। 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 hmm. बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो मैं मैं तो यही चाहूँगा कि मेरी जो टीम है वो कल जीते, ठीक है, और इंग्लैंड को बताए कि हम कौन हैं।
हम्म।
लेकिन cricket है, फिर से यही कहूँगा, अनिश्चितताओं का खेल है, कुछ भी हो सकता है लास्ट टाइम तक, हमें वेट करना चाहिए।
बिल्कुल, सहवाग बोलते हैं कि cricket अनिश्चितताओं का खेल है, उनकी बात काफ़ी पॉपुलर भी है, लेकिन इस सीरीज़ के साथ में एक सीरीज़ और भी जुड़ी हुई है, विश्व टेस्ट चैंपियनशिप, क्योंकि भारत और इंग्लैंड, देखिए न्यूजीलैंड फाइनल में पहुंच चुका है, भारत, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया, इन तीन टीमों के बीच में जंग है और ये जो सीरीज चल रही है, इस सीरीज से तय हो जाएगा कि विश्व टेस्ट चैंपियनशिप में न्यूजीलैंड के खिलाफ दूसरा फाइनलिस्ट कौन होगा।
जी। तीन टीम।
और ये जो होगा वो ये होगा कि भारत इस सीरीज़ को इंग्लैंड से तीन एक से जीते कम से कम, या फिर दो ज़ीरो से जीते। हाँ, लेकिन एक मैच तो इंग्लैंड जीत चुकी है, तो जाहिर तौर पर भारत को अब अच्छा खेल दिखाना होगा अगर फाइनल में पहुंचना है।
जी तो
और अगर ये सीरीज टाई हुई तो ना भारत पहुंचेगा ना इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया फाइनल में पहुंच जाएगा।
फाइनल में पहुंच जाएगी।
तो इसलिए भारत को अच्छा खेल दिखाना होगा अपने घर में। जो भारत के लिए कहते हैं कि भारत अपने घर में शेर है, भारत को बल्लेबाजी करनी होगी। बाकी आपका हमारी इस रिपोर्ट पर क्या कहना है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। धन्यवाद।